Hello guys, मैं हूं सनी और आप देख रहे हैं मोटोस्ट्रॉइड। और आज हम एक ऐसी कार देखने वाले हैं जिसने प्रीमियम हैचबैक को स्टार्ट किया था इंडिया में और सारे इसके वेरिएंट्स बंद हो चुके हैं। डीजल में वन लीटर टर्बो आया नहीं है। सो अगर आपको फुल रिव्यू देखना हो, जो करंट जनरेशन I twenty आ रही है, मैग्ना है, स्पोर्ट्स प्लस, स्पोर्ट्स, सारे वेरिएंट्स के लिए बात कर रहा हूँ मैं, तो अगर आपको इसका इंजन रिव्यू लेना हो तो सिर्फ एक ही वेरिएंट है जिससे आपको पता चल सकता है इसका फुल रिव्यू, वो है one point two litre petrol engine. So आज हम वही देखने वाले हैं। ये है Hyundai की i twenty one point two litre petrol और इसका फुल रिव्यू करेंगे। ऑलमोस्ट नाइन्टी थाउजेंड किलोमीटर्स चल चुकी है। तो जितने भी प्रॉब्लम्स फेस किए हैं, जो जो इसके बेनिफिट्स हैं, जो जो लॉसेस हैं, सारी चीज़ें मैं आपको अभी बताऊंगा। सो, ज़्यादा डिले नहीं करते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call
So guys, सबसे पहले देख लेते हैं इसका एक्सटीरियर और काफ़ी कूल लुकिंग कार है। और थोड़ा सा हमने इसको स्लोप में खड़ा किया है ताकि आपको अच्छे से इसका लुक मिल पाए, क्योंकि काफ़ी एग्रेसिव लुक है और प्रीमियम हैचबैक में अभी भी सभी की फेवरेट है। अच्छी खासी इसकी सेल्स चल रही है, बलेनो जैसी कार्स को ये टक्कर देती है। थोड़ा सा आपको डेंट्स में दिखेंगे इसमें, क्योंकि इसके जो ऑनर है काफ़ी रफ यूज़ इसका कर चुके हैं, इसलिए आपको रिव्यू बहुत अच्छा मिल पाएगा इसका। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हेडलैम्प से। सो ये है इसकी डी आर एल यूनिट, ये आप देख रहे होंगे, ये है इसकी डी आर एल यूनिट। ये है halogen headlamp, halogen indicators, fog lights इसमें अवेलेबल नहीं है। ये हो गई इसकी ग्रिल और क्रोम ट्रीटमेंट आपको ग्रिल के साइड्स में मिलता है। Hyundai की बैजिंग। सो मिनिमल सा लुक है। और इस वेरिएंट में आपको अलॉय व्हील्स नहीं मिलते हैं, बट इसमें आपको फोर्टीन इंचेस के व्हील्स मिल जाते हैं। और ये इसके व्हील कवर में एक चीज़ अच्छी है कि आप देखेंगे नट्स के थ्रू माउंटेड है, तो ये बार बार नहीं निकलेंगे। यहाँ पे आपको एक प्रोटेक्टर मिल जाता है, डोर प्रोटेक्टर। ये हो गया इसका इंडिकेटर। मिरर्स ऑटो फोल्डेबल नहीं है, आपको मैनुअली करना पड़ेगा। डोर हैंडल्स और जो इसका बी पिलर है ये मैट ब्लैक पे है। जो अभी के वेरिएंट में आपको ये एंटेना जो दिख रहा है ये थोड़ा सा साइज इसका स्मॉल हो गया है। और यहाँ पे आपको पूरा ब्लैक ट्रीटमेंट मिलता है सी पिलर पे, तो ये जो ओवरऑल लुक आता है बहुत ही एग्रेसिव और स्टाइलिश लगता है। उसके बाद अपन को मिलती है इसकी पेट्रोल कैप, यहाँ से आप पेट्रोल फिल कर सकते हैं। और जिस चीज़ ने सबसे ज़्यादा इसको हाईलाइट किया था वो थे इसके रियर लैम्प्स या टेल लैम्प आप कह सकते हैं। तो टेल लैम्प पे आप देखेंगे ये जो भी यूनिट आप देख रहे हैं यू शेप में जो दिख रही है ये एल ई डी यूनिट है और ये हेलोजन है, और ये हेलोजन इसकी पार्किंग लाइट्स है। I twenty की बैजिंग Hyundai की बैजिंग, मैग्ना इसका वेरिएंट का नाम है। और रियर साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, इवन आपको फॉग लाइट्स मिल जाते हैं। रियर साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी नंबर प्लेट की पोजीशनिंग, और यहाँ पे आप स्पॉइलर पे देखेंगे बैक लाइट आपको मिल जाता है। सो ये हो गया गाइस इसका ओवरऑल लुक जो बहुत टाइम से आप लोग देख रहे हैं और बिल्कुल आपको मार्केट में हर जगह ये दिखती रहेगी। और नीचे आप देखेंगे बम्पर के नीचे ये है इसकी साइलेंसर की पोजीशनिंग, यहाँ पे आपको साइलेंसर मिल जाता है और पीछे आपको ये ब्लैक कलर का ट्रीटमेंट मिल जाता है। इसमें आप जो अपर वेरिएंट्स है उसमें आपको सिल्वर कलर की भी क्लैडिंग मिल जाती है। सो गाइस ये हो गया इसका एक्सटीरियर और अब अपन देख लेते हैं इसका इंटीरियर। गाइस अपन स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट डोर से एक्सटीरियर में। तो आप देखेंगे यहाँ पे है इसके ट्विटर्स, यहाँ पे आपको डोर्स ओपन करने के हैंडल वगैरह मिल जाते हैं। यहाँ पे पावर विंडो के स्विचेस मिल जाते हैं। यहाँ से आप इसके मिरर्स को ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। नीचे आप देखेंगे ये है स्पीकर्स, और जो इसमें स्पेस मिलता है डॉक्यूमेंट होल्डर या आप हाफ लीटर बॉटल वगैरह होल्ड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है। यहाँ से आप लाइट्स एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे ये इसका बूट ओपन करने का है। जो पैडल्स हैं ये क्रोम ट्रीटमेंट में नहीं है या कोई मेटल पैडल्स आपको नहीं मिलते हैं। ये हो गए इसके एसी वेंट्स। यहाँ पे आपको देखिए एक चीज़ अच्छा है कि लोअर वेरिएंट है उसके बाद भी आपको ये सब स्विचेस जो है स्टीयरिंग माउंटेड मिल जाते हैं। यहाँ से आप मोड्स वगैरह इसको ऑपरेट कर सकते हैं, यहाँ से ट्रिप कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं, वॉल्यूम और फ़ोन रिसीव करना, कट करना, ये सब आपको मिल जाता है। यहाँ से आप इसके वाइपर्स ऑपरेट कर सकते हैं, ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिल जाता है। और यहाँ से आप देखिए बहुत सारे इसमें फंक्शंस दिए हुए हैं। सिंपल सा प्लेयर है, टच स्क्रीन वगैरह नहीं मिलता है, बट बहुत ही अच्छा साउंड है। मेरे को इसका साउंड क्वालिटी भी अच्छी लगी, मिनिमल है। और जैसा डैशबोर्ड आप देख रहे हैं, देखिए हार्ड प्लास्टिक है, हार्ड प्लास्टिक है तो आपको स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा मिलेंगे और कुछ नहीं कर सकते गाइस इसके लिए। मैक्सिमम कार्स आजकल अपर साइड में हार्ड प्लास्टिक दे देती है। सो ये हो गया इसका ग्लव बॉक्स, तो बहुत ज़्यादा स्पेशियस नहीं है, ठीक ठाक स्पेस है। मैं इसको बहुत टाइम तक यूज़ कर चुका हूँ। ऑटो डिमिंग आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको सन ग्लास होल्डर मिल जाता है। यहाँ से आप इसको लाइट्स वगैरह ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पे कोई मिरर नहीं है, यहाँ पे आपको मिरर मिल जाता है। यहाँ पे ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं। सीट्स काफ़ी कुछ नहीं है वैसे, इसमें आफ्टर मार्केट सीट कवर्स लगे हुए हैं, बट Hyundai की बैजिंग आपको मिल जाती है। ये है इसका गियर लीवर। यहाँ से आपको यू एस बी, ऑक्स, ये सारे ट्वेल्व वोल्ट चार्जिंग पॉइंट ये सब मिल जाता है। यहाँ पे आप वॉलेट वगैरह होल्ड कर सकते हैं जैसे अभी मैंने किया है। फाइव स्पीड ट्रांसमिशन आपको यहाँ मिल जाता है। दो कप होल्डर यहाँ मिल जाते हैं और एक ये थोड़ा सा स्पेस आपको मिल जाता है और आर्म रेस्ट भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। सो, ये तो गाइस हो गया फर्स्ट। और मैं बात करता हूँ इसकी लेग रूम और हेड रूम की, तो मेरे को काफ़ी पसंद आया, अच्छा खासा हेड रूम है और लेग रूम है। बट आपको एक चीज़ है कि इसमें आपको स्टीयरिंग एडजस्टेबल अगर मिल जाए तो बहुत ही कंफर्ट हो जाएगा, आ, क्योंकि मेरे को ऐसा फील हो रहा था कि इसमें आपको अगर हाइट एडजस्टमेंट मिल जाता है या स्टीयरिंग को आप एडजस्ट कर पाते तो थोड़ा सा मेरे लिए अच्छा होता। सो, ये बस गाइस हो गया इसका फ्रंट। और डैशबोर्ड क्वालिटी जो है ये देखेंगे आप, क्रीम के साथ ब्लैक थोड़ा मिक्स किया गया है उतना अच्छा क्वालिटी नहीं है, बहुत ज़्यादा इसमें आप देखेंगे स्क्रैचेस वगैरह मिल रहे हैं। और बस इसके बाद अपन एक बार इसको ऑनर रिव्यू कर देंगे तो वो आपको अच्छे से बता पाएगा। अब अपन देख लेते हैं इसकी बैक सीट। तो बैक सीट में गाइज यहाँ पे वन लीटर बॉटल होल्डर है, यहाँ पे आप मोबाइल वगैरह होल्ड कर सकते हैं। ये है इसके हैंडल बार्स। और ये जो सीट्स थी मैंने बिल्कुल पीछे करके रखी थी, तो मेरे को अभी जो है बहुत ज़्यादा लेग रूम नहीं मिल रहा है, बिल्कुल टच डाउन हो गया है। रियर एसी वेंट्स मिल जाते हैं, ये बहुत एक अच्छी चीज़ है, आपके काम आ सकती है। ये देखिए वन लीटर बॉटल होल्ड करी हुई है, पीछे आपको ट्रे मिल जाती है, यहाँ थोड़ा बहुत हमारा सामान रखा हुआ है। बट I think इसमें तीन लोग बड़े आराम से मिल जाते हैं। ट्रांसमिशन टनल कुछ ऐसी मेजर नहीं है कि जो आपको डिस्टर्ब करेगी। थोड़ी सी स्टैंड अप सीट्स मुझे लगती है I twenty की स्टार्टिंग से ही थोड़ी सी स्टैंड अप रहती है, तो ये मुझे थोड़ा ठीक नहीं लगता, उससे थोड़ा सा हेडरूम कम हो जाता है। सो, बस यही था गाइस, ये हो गई इसके इंटीरियर, अपन ने एक्सटीरियर देख ही लिया है। तो अब ज़्यादा डिले नहीं करते हैं, चलते हैं इसको ड्राइव करते हैं और इसके स्पेसिफिकेशंस वगैरह देखते हैं और देखते हैं कैसी परफॉर्म करती है। बहुत ज़्यादा चल चुकी है, आप एक बार स्पीडोमीटर देख लीजिए, एट्टी फाइव थाउजेंड ऑलमोस्ट होने वाली है। और जिसके ऑनर हैं वो उतने ज़्यादा केयरिंग नहीं है, तो ऐसे लोगों के पास ये गाड़ियाँ कैसी रहती हैं, चलिए देख। बट आप देखेंगे ग्राउंड क्लियरेंस भी जो है मेरे को बहुत ज़्यादा इसका कम लग रहा है, आप दूसरी कार से कंपेयर करेंगे, क्योंकि मैं अभी रिसेंटली बलेनो ड्राइव करके आया था तो उसमें मैंने फील किया कि इतना कुछ मेरे को यहाँ जज करना नहीं पड़ा। सो uh, सिर्फ सस्पेंशन की आवाज़ आ रही है, ऐसे कोई भी इंटीरियर में नॉइज़ नहीं है। बहुत ही अच्छा केबिन है और Hyundai हमेशा से ही जो है, जो इनकी इंटीरियर में फिटिंग वगैरह फिट एंड फिनिश रहती है वो बहुत ही प्रॉपर रहती है, मिनिमल रहती है। तो अभी थोड़ा सा आगे मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ और उसके बाद मैं आपको इसका हाईवेज़ पे बताऊंगा ड्राइव करके, क्योंकि यहाँ बहुत ज़्यादा सस्पेंशन का नॉइज़ आ रहा है। तो अब हम लोग आ गए हैं हाईवे पे और ये देखिए थोड़ा सा इसको पुश करना पड़ रहा है। तो पावर उतना ज़्यादा नहीं है, बयासी पी एस का इसमें पावर आपको मिलता है और प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट में आती है, तो I think power इसमें थोड़ा सा होना था। और अब सारे इंजन्स ऑप्शंस बंद हो गए हैं, जैसे इसमें one point five litre diesel वगैरह आता था और वन लीटर टर्बो का लोग इस पर वेट कर रहे थे क्योंकि इवन आई टेन नियोस में वो अवेलेबल था, तो सभी को लग रहा था इसमें भी मिल जाएगा। बट I think वो जो अभी नई I twenty आने वाली है नवंबर में, तभी आपको वो इंजन देखने को मिलेगा उसमें।
और ठीक ठाक पावर है। मेरे को आ, उतना ज़्यादा इसका पंची इंजन नहीं लगा, इंस्टेंट आपको जो पावर है वो फील नहीं होता है। इवन इससे पहले मैंने जस्ट अभी फीगो का रिव्यू किया है, आप देखना चाहे तो देख सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। स्टार्टिंग से ही लोअर एंड से इसमें पावर मिलता था, बट यहाँ पे मिस आउट करती है पावर को फर्स्ट एंड से सेकंड गियर में, जो बहुत ज़्यादा इसको पुश करना पड़ता है और ये मुझे अच्छा नहीं लगा। स्टीयरिंग फीडबैक की बात करूँ तो स्टीयरिंग जो है बहुत लाइट है, सिटी वगैरह में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं देगा, बट जो आपको हाईवेज़ पे इसका कंट्रोल मिलना चाहिए वो आपको नहीं मिल जाता, क्योंकि बहुत लाइट स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग साइज़ बड़ा है, तो आप देखेंगे बहुत ही लाइट स्टीयरिंग व्हील है। तो हाईवेज़ पे जो आपको इसका फील मिलना चाहिए, फीडबैक जो मिलना चाहिए, जो आपको फोर्ड की कार्स में, जो आपको करंट जनरेशन टाटा की कार्स में मिलता है, वो आपको इसमें नहीं मिल पाएगा। बहुत लाइट इसका स्टीयरिंग मुझे फील हो रहा है। और मैं माइलेज की बात कर रहा था इससे पहले, सो गाइस ये माइलेज जो है इसका मैंने देखा है कि फिफ्टीन सिक्सटीन के अराउंड आता है मैक्स, उससे ज़्यादा आपको माइलेज नहीं मिलता है। इवन सिटी में कई बार बारह तेरह का आपको माइलेज इसमें मिलता है। और सीट बेल्ट के लिए सॉरी आपको सीट बेल्ट नहीं दिख रहा होगा, तो सीट बेल्ट कुछ प्रॉब्लम दे रहा है इसका फिट में, तो आप लोग अभी ओपन रोड्स पे हैं तो उसका अपलोड मत लीजिए, आप लोग ज़रूर पहनिए। और विजिबिलिटी की बात करूँ गाइस तो काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी है, और लेकिन मेरे को लगता है इसमें स्टीयरिंग एडजस्टमेंट या आपको सीट्स एडजस्टमेंट का ऑप्शन होना था, वैसे आपको टॉप एंड वेरिएंट में मिल जाएगा। तो विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है, थोड़ा सा डैशबोर्ड और मिरर के बीच में गैप है जैसे आप फोर्ड वगैरह में देखते हैं, और जो इसके डोर मिरर्स भी है वो भी इनफ साइज़ के हैं, आपको अच्छा खासा विजिबिलिटी मिल जाता है। काफ़ी वाइड कार है, अगर आप कंपैरिजन देखें तो काफ़ी वाइड आपको ये कार मिलती है, तो विजिबिलिटी अच्छी है, ऑल अराउंड आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं। और व्हील साइज़ भी आपको फोर्टीन फिफ्टीन इंचेस के इसमें व्हील्स मिल जाते हैं, तो अच्छा व्हील साइज़ आपको मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस ओके है। माइलेज मेरे को इसका एक लगता है कि माइलेज होना चाहिए। और अगर आप फैमिली के लिए इसको कंसिडर कर रहे हैं, सो गाइस ये बहुत लॉन्ग टर्म में फैमिली के लिए, इवन इवन फ्रेंड्स के लिए हम लोगों ने इसको यूज़ करी है। तो जो मैंने फील किया है, जो इसका सस्पेंशन साइड है वो ना ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्टिफ है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, तो आपको एक बहुत अच्छा सस्पेंशन सेटअप मिल जाता है। और रियर सीट में भी बहुत कंफर्ट है, सीट्स भी काफ़ी कुशनी है, तो आप बहुत लॉन्ग राइड्स इसमें कर सकते हैं। बट अब मुझे एक रियर सीट में प्रॉब्लम लगती है कि जो इसकी रियर सीट है बहुत ज़्यादा अप साइड है, मतलब आप जब बैठते हैं तो बहुत ज़्यादा फ्रंट साइड पे आपको लोड आता है इसमें, और उससे आपका थोड़ा सा हेडरूम कम हो जाता है। तो आपकी हाइट जैसे बहुत ज़्यादा है या आप five ten five eleven plus या सिक्स फीट के अराउंड है, तो आपके लिए रियर सीट उतनी कंफर्टेबल नहीं है। और दो लोग बड़े आराम से बैठ जाते हैं, तीन लोग आप बैठा सकते हैं। और मैं देख लेता हूँ इसका एसी, तो यार एसी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। अभी आप देखेंगे एसी मैंने बिल्कुल लो पे करके रखा है। गैस इसमें फिल्ड है, गैस अभी रिसेंटली फिल्ड कराई थी। और बहुत कम में मैं इसकी फ़ैन स्पीड वैसे यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि माइक में नॉइस होता है, बट उसके बाद भी हम लोग देखिए अब स्वेटिंग हम लोग को हो रही है आ, क्योंकि उतना स्ट्रॉन्ग एसी नहीं है इसका। तो ये आपने बहुत सारे वीडियोस में देखा होगा कि इसका एसी की बहुत लोग प्रॉब्लम्स करते हैं, तो ये मैंने अभी फेस किया, एसी उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। हाँ, लेकिन अगर आप इसको फुल पे रखें, थोड़ी देर इसको रन करें, हम लोग ने इसको ऑलमोस्ट अगर फिफ्टीन मिनट्स अगर आप रन करते हैं फुल फैन स्पीड पे, अच्छी खासी चिलिंग आपको मिल जाती है। और रियर की विजिबिलिटी ठीक है, सस्पेंशन ठीक है, तो सब कुछ ओके ओके है, कुछ भी ऐसा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। एक्सपेक्ट इसकी जो एक्सटीरियर है, तो एक्सटीरियर बहुत लोगों को पसंद है, लेकिन वो भी अभी रिसेंट में जो नया वेरिएंट आ जाएगा तो आप लोग को उसका एक्सटीरियर ज़्यादा I think पसंद आएगा, क्योंकि नया मॉडल होगा, अपडेटेड मॉडल होगा। बट बहुत टाइम से सक्सेसफुली रन कर रही है मार्केट में, और अभी आप अगर इसको कंसिडर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि नई I twenty आ रही है तो इसमें आपको अच्छा खासा डिस्काउंट्स मिलेगा। और फैमिली कार है, प्रॉपर फैमिली कार है, लाइट स्टीयरिंग है, अगर आपको माइलेज से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो लाइट स्टीयरिंग है, कंफर्ट सीट्स है, सस्पेंशन ज़्यादा स्टिफ नहीं है, आप इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आप जैसे मेरी एज के यंग है, आप पर्सनल इसके ले रहे हैं तो आपको थोड़ी सी अंडर पावर फील होगी। और यही सेम फील मेरे को अभी टाटा अल्ट्रॉस में आई थी, टाटा अल्ट्रॉस का मैंने रिव्यू किया है तो उसमें भी सेम ऐसी था, इंजन इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था। सो, बस यही गाइस, यही था इसका एक फुल रिव्यू। और इसके बाद मैं आपको इसके प्रॉब्लम्स और एंड प्रोज एंड कॉन्स का वीडियो लाने वाला हूँ, क्योंकि एक मेजर इसमें हमने प्रॉब्लम फेस की है, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको बताऊँगा कि इसमें एक मेजर प्रॉब्लम है, तो वो मैं आपको उसी में क्लेरिफाई करूँगा, तो क्योंकि उसकी डिटेल्स मेरे पास अभी आई नहीं है। बाकी आपको मैंने फुल रिव्यू दे दिया है इसका, बहुत ज़्यादा कुछ मेजर प्रॉब्लम्स बाकी चीज़ों में नहीं है। एक हल्का सा आपको हिंट देता हूँ, गियर बॉक्स में प्रॉब्लम हो रही है, बट ये अभी जब चेकआउट होके आएगी तो मैं आपको इसका क्लियरिफाई कर पाऊँगा कि कितनी सच्चाई है, कितना झूठ है। सो, बस वीडियो अभी तक आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करिए। Thank you, bye bye.
Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess.